यदि आप चाहते हैं कि किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर दे, किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बना दे, ताकि वह स्त्री खुद आपसे बात करे, रात दिन आपके पास फोन करे, तो सिर्फ एक बार इस vashikaran टोटका को कर दीजिएगा। दो तेज पत्ते आपको लेना है और इस तेज पत्ते के ऊपर में उस स्त्री का नाम लिखना है जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, जिस स्त्री को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं। उसके बाद में पीछे पलट करके आप यह तीन शब्द लिख दीजिएगा जो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। चमत्कार देखिएगा कि वह स्त्री खुद आकर आपसे बात करेगी, रात दिन आपके प्यार में तड़पेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। मेरे प्यार प्रभुक्तों, यदि आप चाहते हैं कि मन चाहे प्यार को पाले, मन चाहे प्यार से शादी कर ले, तो सिर्फ एक बार इस vashikaran टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा। फिर चमत्कार देखिएगा कि आपका प्यार वह स्त्री आपको पाने के लिए सबको छोड़कर आपके पास आ जाएगी और आपके प्यार में दीवानी होकर आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर देगी। सिर्फ दो तेज पत्ता लेना है अपने घर से और इस तेज पत्ते के ऊपर में उस स्त्री का नाम लिख करके इस vashikaran टोटका को करना है। सिर्फ दो मिनट का समय लगेगा। चमत्कार देखिएगा, आपका vashikaran हो जाएगा और जिस भी स्त्री का नाम आपने लिखा है वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। कैसे करना है ताकि आपका प्यार आपके कदमों में रहे, आपका प्यार आपके लिए टरपे, आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा आपसे विनती है, प्लीज़ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, सबसे पहले आपको दो तेज पत्ता लेना है। क्या करना है? दो तेज पत्ता लेना है और इस तेज पत्ते के ऊपर में सबसे पहले आप उस स्त्री का नाम लिखें जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। उसके बाद में आप इसको पलट करके यह तीन शब्द लिख दीजिएगा जो मैं अभी लिखने जा रहा हूँ। यही तीन शब्द है जिसको लिखते ही आप इधर vashikaran टोटका कीजिएगा, उधर वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। वो आपके बारे में सोचना शुरू कर देगी, आपके प्यार में तड़पना शुरू कर देगी और आपके प्यार में इतना बेचैन हो जाएगी कि वो खुद आपसे मिलने के लिए आएगी, वो खुद आपके पास फ़ोन करेगी। मेरे प्यार पर भक्तों, प्रेमी प्रेमिका में प्यार बढ़ाना चाहते हैं, चाहते हैं कि वैवाहिक जीवन में खुशहाली ला दे, वैवाहिक जीवन को खुशहाल बना दे, तो सिर्फ एक बार इस vashikaran टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा। पल भर में कोई भी लड़की होगी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। देखिएगा, तीन शब्द देख लीजिएगा, यहाँ पे ओम और यहाँ पे कुमनी ध्यान से देखिएगा, यह बहुत ही शक्तिशाली तीन शब्द है। कैसे आप इसको कर देंगे, इसके साथ में क्या करना है, वो भी सिर्फ दो मिनट के भीतर भीतर में ही आपका vashikaran हो जाएगा। चमत्कार देखिएगा, आपका मनचाहा प्यार आपके साथ रहेगा, आपके कदमों में रहेगा, आपसे प्यार करता रहेगा, प्यार मजबूर होकर खुद आपसे बात करेगा। ये इतना पावरफुल चमत्कारी vashikaran टोटका है। ओम कुमनी और यहाँ पे स्वाहा लिखना है। क्या लिखना है? स्वाहा। यहाँ पे ओम कुमनी स्वाहा, ये तीन शब्द आपको लिख देना है, ठीक है ना। और एक जो यहाँ पे पत्ता है, जो तेज पत्ता है, यहाँ पे स्त्री का नाम लिखे हैं, जिसको अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, इसके पीछे में आप क्या कीजिएगा, इसी तीन शब्द का प्रयोग कीजिएगा जो इस पत्ते के ऊपर लिखे हैं, ओम कुमनी स्वाहा। क्या लिखना है? ओम कुमनी स्वाहा। अब देखते रहिए कैसे आपका प्यार आपके पास फोन करने लगेगा। देखिएगा, ओम कुमनी स्वाहा, यहाँ पे लिख दिए ओम कुमनी स्वाहा, ठीक है ना। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। दोनों तेज पत्ते के ऊपर जो आपने स्त्री का नाम लिखा हुआ है, उसके बगल में आप प्लस का चिन्ह दे करके आप अपना नाम लिखिएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, यदि आप चाहते हैं कि किसी लड़की को, किसी स्त्री को अपने वश में करे, अपने प्यार में पागल कर दे, पागल दीवानी बना दे, ताकि वो पल पल आपके लिए पे, तो आप अपना नाम लिखिएगा। और किसी के लिए वश में करना चाहते हैं, किसी और के लिए, तो उसका नाम यहाँ पे लिखिएगा। तो आप अपने लिए vashikaran करना चाहते हैं तो आप अपना नाम लिखिएगा यहाँ पे, ठीक है ना। नाम लिख दीजिएगा और यहाँ पे भी आपको नाम लिख देना है और यहाँ पे प्लस का चिन्ह दे देंगे। अब चमत्कार देखिए कैसे वह स्त्री खुद ब खुद आपके पास फोन करेगी, आपसे बातें करेगी, खुद चलकर आपके पास आएगी और हमेशा आपके प्यार में तड़पेगी। थोड़ी सी मात्रा में आपको सिंदूर या लाल चंदन आपको लेना है और आपको इस पे थोड़ी सी मात्रा में छिड़क देना है इस प्रकार से। बस आपका काम हो गया। अब देखिएगा क्या करना है। आप माचिस या लाइटर कोई भी चीज़ है आप ले लीजिएगा और माचिस या लाइटर के माध्यम से इसको लेकर के किसी भी चौराहे पे जाकर के इसको जलाना है। क्या करना है, किसी भी चौराहे पे जाकर के इसको जलाना है। इस तेज पत्ते को जिस पे आपने vashikaran किया है, जिस पे आपने उस स्त्री का नाम लिखा है, इस तेज पत्ते को आपको जलाना है। जलाते समय इतना बात का ध्यान देना है कि कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। चमत्कार देखिएगा, वह स्त्री आपको पाने के लिए हमेशा बेचैन रहेगी। वह स्त्री खुद आपसे मिलने के लिए आएगी, आपके प्यार में तड़पेगी, आपके प्यार में इतना दीवानी हो जाएगी कि वह स्त्री खुद आपके पास फोन करेगी, आपके प्यार में 24 घंटा तड़पेगी। मेरे प्यार पर भक्तों, जैसे ही ये तेजपत्ता जलेगा क्या होगा, ये राख बन जाएगा। ध्यान से देखिएगा, जैसे ही जलेगा ये राख बन जाएगा। इसी प्रकार से आपको दोनों तेजपत्ते को जला देना है। जैसे ही जल जाएगा, आप इस तेजपत्ते के जले हुए भाग को, जो राख है, इसको ले लीजिएगा और किसी काले कपड़े में लपेट दीजिएगा।
इसके बाद में आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, चमत्कार देखिएगा, वह स्त्री खुद आपके पास फ़ोन करेगी, वो आपसे मिलना चाहेगी, आपसे बात करना चाहेगी, चाहे वह स्त्री आपसे कितना भी दूर क्यों ना हो, आपके प्यार में बेचैन हो जाएगी। काले कपड़े में इस राख को रखना है, तीन दिन तक अपने तकिए के नीचे रखना है। उस स्त्री का नाम लेकर सिर्फ आपको सोना है। तीन दिन के बाद में किसी भी बहते हुए पानी में इस कपड़े सहित इस राख को बहा देना है। बहाते समय उस स्त्री का सात बार नाम और अपना सात बार नाम बोल दीजिएगा, चमत्कार देखिएगा। हमेशा हमेशा के लिए वो स्त्री आपके पास आ जाएगी, आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपके प्यार में दीवानी होकर आपके पीछे घूमेगी। बस इतना ध्यान देना है कि vashikaran को करते समय कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं, चमत्कार देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।